तो गाइस कैसे हो आप लोग? तो Perfect world के नेक्स्ट नोवेल के एपिसोड नंबर 151 में आपका स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसा कि हमने पिछले एपिसोड में देखा कि सियाओ ने यूयू को बहुत ही बुरी तरीके से इंजर्ड कर दिया था, लगभग वो मरने की कगार पे आ चुका था। लेकिन यहाँ पे जितने भी सेलेस्टियल क्लैंस के ट्रू डेटी के बंदे होते हैं वो सभी मिलकर यहाँ पे सियाओ पे अटैक करते हैं और सियाओ को पता चल जाता है अपने डिवाइन सेंस पे कि सब लोग मिलकर उस पर अटैक कर रहे हैं, जिसकी वजह से वो वहाँ से हटने लगता है। लेकिन दिखाया जाता है कि वहाँ पे उसको नहीं पकड़ पा रहे होते सेलेस्टियल क्लैन के एक्सपर्ट, और कहते हैं कि हम लोग उसको नहीं पकड़ पाएंगे, वो बहुत ही ज़्यादा फास्ट है। लेकिन यहाँ पे सियाओ की फास्टिंग स्पीड बहुत ज़्यादा होती है, वो लाइटनिंग से भी फास्ट फ्लाई करके जा रहा होता है। और दिखाया जाता है कि सियाओ वहाँ पे अपने लाइटनिंग ब्लेड से उन सब पे अटैक करता है और यहाँ के पुश साउंड की वजह से यू हुक और अटैक होता है तो ब्लेड्स उसके और बढ़ने लगते हैं ताकि उसको मारा जा सके। लेकिन हमें दिखाया जाता है कि यू यू वहाँ से जोर से चिल्ला कर कहता है युवांग, जिसको सुनकर वहाँ जितने भी कल्टीवेटर्स होते हैं वो सभी शौक हो जाते हैं कि यहाँ पे जो बंदा से फाइट कराता है यू यू अभी तक वो कोई और नहीं है, वो युवांग है। और सभी लोग हैरान हो चुके होते हैं कि आखिर कैसे। अब यहाँ पे यू यू ऐसा इसलिए किया होता है क्योंकि वो लगभग क्रिपल हो चुका था, मतलब वो कल्टीवेशन आगे नहीं कर सकता। उसने अपने हेवन बैंडेड स्टोन को भी लॉस्ट कर दिया था। यहाँ पे जितने भी बंदे होते हैं वो सभी हैरान हो चुके थे कि असल में सीहाओ ही युवांग है। सब लोग पूरी तरह से हैरान हो चुके हैं, सभी लोग यहाँ पे कमोशन छा जाती है। और यहाँ पे हमें बताया जाता है कि हुआंग ये असल में विविचिंग पावर को दर्शाता था, क्योंकि हुआंग ने बहुत ही कारनामे कर रखे थे। जबकि आइडेंटिटी रिवील हो चुकी थी तो जितने भी बंदे थे वो सभी हैरान हो चुके थे। और बहुत सारे बंदे कहते हैं कि आखिर ये कैसे हो सकता है कि स्मॉल सॉरी मिनिस्ट्री का एक Disciple ही हुआंग है, ये कैसे हो सकता है। ये न्यूज़ सच में शॉकिंग था और जितने भी बंदे थे उन सबको अपनी कानों पे विश्वास नहीं हो रहा था। ऑर्डिनरी कल्टीवेटर से लेकर supreme expert, deities, man, old women, सब लोग इसको देखकर पूरी तरह से हैरान हो चुके थे कि आखिरकार ये कैसे हो सकता है। और बहुत लोग खुश भी होते कि फाइनली हम लोग हुआंग से मिल चुके हैं, हम फाइनली इनसे मिल सकते हैं क्योंकि इसके पास कई सारे पावरफुल मेथड्स हेवंस मौजूद हैं जो कि बहुत ही टेरिफाइंग है। यहाँ पे दिखाया जाता है हुआंग को जो कि आगे बढ़ने लगता है, क्योंकि यहाँ पे जितने भी फाइव एलिमेंट्स प्रोविंस आए हुए थे सब लोग हुआंग के बारे में जान चुके थे। लेकिन सेलेस्टियल क्लास हुआंग के पीछे था ताकि उसको मारा जा सके। दिखाया जाता हमें पैलेस इनहेरिटेंस जो कि असल में इमॉर्टल पैलेस इनहेरिटेंस का बंदा होता है, वो कहता है चलो जल्दी करके इसको मार देते हैं, नहीं तो ये आगे चल के हमारे लिए बहुत ही खतरा बन सकता है। जिसके बाद यहाँ पे हमें दिखाया जाता है वो कहता है कि जबकि इसने यू यू को हरा दिया है तो यहाँ पे सेलेस्टियल क्लैंस का ये नंबर वन सुप्रीम जीनियस है, तो ट्रूली डिवाइन वैलेंस होने वाला है। ये सेलेस्टियल क्लैन की बहुत बड़ी बदनामी हो गई। अब यहाँ पे सब लोग इन सब के बारे में बात करने लगते हैं, हुआंग के बारे में आपस में सब लोग बात करने लगते हैं। यहाँ पे उसके पावर के बारे में बात किया जा रहा है, जो कि अगर मैं इसको डीपली एक्सप्लेन करने जाऊँगा तो थोड़ा सा बोरिंग लग जाएगा। यहाँ पे जितने भी थे वो सभी शौक हो चुके होते हैं, क्योंकि उन्हें लगा था नॉर्मल बंदा जो कि यूयू को हरा दिया, लेकिन जब उन्होंने देखा कि ये सामने वाला बंदा तो हुआंग है तो और भी हैरान हो चुके थे, क्योंकि हुआंग ने ऐसे बहुत ही कारनामे कर लिया और यहाँ पे उसने सेलेस्टियल क्लैन के नंबर वन जीनियस तक को भी हरा कर ये साबित कर दिया कि वो यहाँ का नंबर वन जीनियस होने के क्या लायक, कहने के लायक है। और फिर हमें सेलेस्टियल क्लैन के जितने भी डेटीज होते हैं उन सबको दिखाया जाता है कि जो कि उस पर फाइट करने लगता है, उसको मारने के लिए यहाँ आगे जाने लगते हैं और यहाँ पे ऐसा ही होने लगता है ताकि वो उसको मार सके। हमें यूयू के बारे में बताया जाता है कि यूयू कोई नॉर्मल पर्सन थोड़ा था, वो सेलेस्टियल क्लैन का आने वाले जनरेशन का लीडर बन सकता था अगर वो अपने पावर को आगे बढ़ा पाता। लेकिन यहाँ पे ऐसा करके हुआंग ने सेलेस्टियल क्लैन को और भी ज़्यादा दुश्मन बना लिया होता है, जिसके कारण वो सभी मिलकर हुआंग पे अटैक करते सी पे। यहाँ पे हमें दिखाया जाता है यूनजी को, जिससे भी विश्वास नहीं होता है कि असल में हुआंग ही सीहाओ है जो कि लोअर लुयम से आया था, उसे भी विश्वास नहीं हो रहा था कि सीहाओ आकर इतने बड़े बड़े कारनामा कर सकता है। लेकिन यहाँ पर किसी को भी विश्वास करना ही पड़ना विश्वास करना मुश्किल हो पा रहा था। फिर यूनजी भी पूरी तरह से स्पीचलेस हो चुकी होती है। बस इसके बारे में एक्सप्लेन नहीं करूँगा कि वो क्या क्या सोच रही थी। हमें डिस्टेंस में किन्नी को दिखाया जाता है जो कि अपने ऊपर एक फेंट स्माइल पास कर रही होती, जैसे कि वो इन सबको जानती थी। उसे पहले से ही पता था कि वो ये यूथ बहुत ज़्यादा पावरफुल है, उसे नहीं लगा था कि ये भी हुआंग ही होगा। और फिर हमें यहाँ पे ऐसे ही कई सारे बंदों को दिखाया जाता है जो कि आपस में हुआंग के आइडेंटिटी के बारे में ही बात कर रहे थे, जिसको मैं एक्सप्लेन नहीं करूँगा, बस समझ लो यहाँ पे चाहता हूँ अफरा तफरी मच चुकी होती है। और फिर यहाँ पे हुआंग के जो कि सिया होता है उसके बारे में उन्हीं गॉडेस अकेडमी हेवनली स्टेयरकेस के भी बारे में बात हुई थी, जिसे कि हुआंग मतलब सिया ने पास किया होता है उन सारी हेवनली स्टेयरकेस के, जिसके बाद उसे किंडाली मास्टर मिल चुका था, वहाँ से उठाकर भाग चुका होता है। सब लोग उन्हीं सब के बारे में बात करने लगते क्योंकि स्टेयरकेस तक को आज तक किसी ने भी पास नहीं कर पाया, सिर्फ सिहाओ ने ही इसको कर पाया था, जिसके कारण वो सभी और भी हैरान हो चुके थे। क्योंकि यहाँ पे सब लोग सिहाओ के उन्हीं सारे अचीवमेंट्स के बारे में बात करने लगते हैं। फिर हमें माउंटेन रेंज के ऊपर का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे सभी सेलेस्टियल क्लैंस के बंदे उस पर अटैक कर रहे होते हैं और सिया वहीं पे होता है। हमें दिखाया जाता है सेलेस्टियल क्लैंस उससे बोलता है कि हुआंग तुमने हमारे डिस्पल टेम्परमेंट पे अटैक किया, तुमने अपने क्रूअल मेथड से अटैक किया, हम लोग आज तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ेंगे। यहाँ पे उसको मारने के लिए आगे बढ़ते हैं। अब दिखाया जाता है कि और भी सेलेस्टियल क्लैंस के एक्सपर्ट डिवाइन फ्लेम्स के और भी पावरफुल बंदे आ चुके होते हैं। हुआंग और सेलेस्टियल फ्लेम्स एक वाटर फायर की तरह है, सब लोग जानते थे कि एक दूसरे के वो जान के कट्टर है, जिसके बाद दिखाया जाता है कि वो सब उस पर अटैक करने लगते हैं। और हमें दिखाया जाता है कि यहाँ पे सेलेस्टियल क्लैंस के बंदे पहले सिया पे इंजाम डालने लगते हैं कि तुमने ऐसा ऐसा किया, जिसको सुनकर वो कहता है कि यहाँ पे मैंने तुम्हारे सेलेस्टियल क्लैंस के सबसे पावरफुल लड़की को बचाया, उसे वापस लेके क्लैन मिलेगा, लेकिन फिर भी तुमने मुझे प्रिजन में कैद कर दिया, मुझे मारने की कोशिश की। क्या तुम अपने बेनिफैक्टर के साथ ऐसा करते हो? तुमने ये क्यों किया और तुम्हें क्या लगता है कि मैंने ऐसा किया? तो यहाँ पे वो भी करारा जवाब दिया था, जिसकी वजह से वो सभी शर्मिंदा होने लगते, क्योंकि वो भी जानते थे कि उन्होंने भी उसके साथ गलत किया है। यहाँ पे उन सब के लिए ऐसा था समझ लो कि अटैक थी, मतलब उनकी बदनामी और भी हो चुकी थी। अब यहाँ पर उन्होंने जब कहा, मतलब सीहा ने बोला कि मैंने तुम्हारे क्लान्स के हेवनली वुमेन को बचा कर लिया है। यहाँ पे वो जो सेलेस्टियल क्लान्स के बंदे होते हैं वो कहते हैं कि तुमने कुछ नहीं किया, जहाँ पे वो भी मना करते कि तुमने कभी भी हमारे हेवनली वुमेन को बचाया नहीं। हेवनली वुमेन युंजी ही होती है जिसे कि सीहा ने बचा के लाया होता है। अब यहाँ पे सब लोग आर्ग्यूमेंट करने लगते हैं कि क्या सीहा बोल रहा है, क्या वो सच है या फिर सेलेस्टियल क्लैन वाले बोल रहे सच है, क्योंकि अगर यहाँ पे एक का मसला सामने आ गया, अगर सेलेस्टियल क्लैन पता चला कि वो झूठ बोले तो उनकी बहुत ज़्यादा बदनामी होगी। जिसके बाद सीहा उन्हीं सब की करतूत गिनाने लगता है कि तुमने मेरे साथ क्या क्या गलत किया, जो कि आप लोग तो जानते ही होंगे। इसको सुनकर वो सभी इन सब के बारे में बात करने लगता है। यहाँ पे सेलेस्टियल क्लैंस पे उन सब पे बहुत ही भारी नुकसान होने लगता है, क्योंकि ये उनकी ह्यूमिलिएशन होती है। इसके बाद वो और भी चीज़ें बताने लगता है। अब यहाँ पे सब लोग आपस में बात करने लगते हैं कौन सही है कौन गलत है। यहाँ पे ऐसे ही आगे वो कहने लगते हैं। और अब फिर हमें दिखाया जाता है कि सेलेस्टियल क्लैंस का एक बंदा कहता है, लिटिल मॉन्स्टर तुम्हारा जबान बहुत ही बकवास चलती है, तुमने हमारे क्लैन में आके हमारे अंदर के टेक्निक को चुराने की कोशिश की, तुमने हमारे क्लांसमैन को स्लाउटर किया। यहाँ पे वो कहते हैं युंजी अपने हेवनली डाइटी आर्टिफैक्ट निकालो और उसको मार डालो। और यहाँ पे एक हायर लेवल फिगर आ जाता है, युंजी वही लड़की होती है। अब यहाँ पे ये सुनकर युंजी भी पूरी तरह से हैरान हो जाती है कि क्या क्या यहाँ पे उसे जियाओ को मारना पड़ेगा। अब यहाँ पे वो बंदा कहता है कि ये हमारे क्लैन की ह्यूमिलिएशन है, अगर हमारे जनरेशन का कोई बंदा उसे मारेगा तो हम लोग अपने रेस की इज्जत बचा पाएंगे। जिसको सुनकर युंजी भी हैरान हो जाते है कि आखिर उसे क्या करना चाहिए। और इसी वक्त हमें सीहा को भी दिखाया जाता है कि कोई उसके तरफ बढ़ रही है और यहाँ पे दिखाया जाता है कि युंजी भी उधर आने लगती है। अब युंजी वो 18 साल से कम की होती है और उसने अपने हायर लेवल्स को भी अचीव कर लिया होता है। यहाँ पे ऐसा ही समझ लो अपनी बदनामी को कम करने के लिए युंजी को भेज रहे होते ताकि वो मार सकें। अब युंजी आती है जिसकी ब्यूटी को देखकर सभी लोग हैरान हो जाते हैं। मैं यहाँ पे ब्यूटी को एक्सप्लेन नहीं करने वाला हूँ। और यहाँ पे दिखाया जाता है कि सब लोग सोचने लगते हैं और यहाँ पे दिखाया जाता है कि वो आगे बढ़ने लगती है। हमें दिखाया जाता है जितने भी और बंदे युंजी को देखते वो कई वो सब कहते हैं कि अब हुआंग डेंजर में है, यहाँ पे कभी भी सेलेस्टियल क्लैन उससे नहीं जाने देगा अगर यहाँ पे उसने युंजी को हर्ट करने की कोशिश करी, क्योंकि युंजी भी अगर मैं बहुत ही पावरफुल हेवनली वुमेन मानी जाती थी और सीहाओ तो वैसे भी उस पर अटैक नहीं करने वाला है। युंजी भी हवा में आ चुकी होती है, उसके सामने आ चुकी होती है और दिखाया जाता है कि वो उसके सामने खड़ी होती है और सीहाओ भी उसके सामने एकदम शांत से खड़ा होता है।
और अब फिर हमें दिखाया जाता है यूनजी पूरी तरह से परेशान थे कि आखिर उसे क्या करना चाहिए, क्योंकि वो अपने सीहो पे अटैक नहीं करना चाहते थे। यूनजी के एक्सप्रेशन भी कॉम्प्लिकेटेड हो चुके होते हैं और दिखाया जाता है कि वो ऐसे ही थोड़े से ही खड़े थे और फाइनली वो अपने प्रीवियस प्रीसियस आर्टिफैक्ट को अपने पाम से अंदर निकालती है, जो कि वो बचाने के लिए पूरी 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 तरह से भटक रही थी और उसी वक्त सीहो ने उसको बचाया था उस एब्सोल्यूट प्रीसियस आर्टिफैक्ट को। और दिखाया जाता है जैसे ही वो आर्टिफैक्ट बाहर निकलता है वहाँ से बहुत ही एक्सट्रीमली पावरफुल सिंबल्स निकलने लगते हैं। ये ये चीज़ जो ट्रेजर होता है वो बहुत ज़्यादा पावरफुल होता है। इसको देखकर जितने भी बंदे होते हैं वो सभी हैरान हो जाते हैं और कहते हैं कि ऐसा नहीं हो सकता है। अब यहाँ पे हमें दिखाया जाता है कि उस ट्रेजर की पावर को देखकर जितने भी कल्टीवेटर्स होते हैं बाकी के से वो सभी सरप्राइज हो जाते हैं, क्योंकि उन्होंने र्यूमर में सुना था कि सियाओ ने यूनजी को बचा कर लाया था, लेकिन अभी उस जिस पावर को वो लोग देख रहे थे उन्हें विश्वास नहीं हो रहा था कि आखिरकार यूनजी को सहायता की क्या जरूरत थी, क्योंकि ये इस, इस ट्रेजर के कारण तो यूनजी बहुत ही पावरफुल हो चुकी थी। ट्रू गॉड भी यहाँ पे उसका मुकाबला नहीं कर सकते थी। सब लोग ये सोचने लगते कि क्या सियाओ ने जो बोला वो सच है या फिर झूठ है। वो सभी इन सब के बारे में सोचने लगते और कहते कि युवांग ही सच में झूठ बोल रहा है, सेलेस्टियल क्लान्स ये सब सच बोल रहे होंगे और सब लोग इन्हीं सब के बारे में सोचने लगते हैं। और अब फिर हमें दिखाया जाता है कि ऐसे ही साइन ऐसे ही सीन आगे बढ़ने लगती है। वहीं पर हमें यूनजी का भी सीन दिखाया जाता है जिसके आंखों से आंसू आने लगते हैं और वो सी हाओ की तरफ आगे बढ़ती है और कहती है मुझे माफ़ करना। आप लोगों को लग रहा होगा कि यूनजी उस पर अटैक करी, मतलब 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 ये ऐसा सीन नहीं था, वो आगे बढ़ती है लेकिन वो उस पर अटैक नहीं करती। हमें सारे बंदों को दिखाया जाता है जो कि इन सब की तरफ देखने लगते हैं। और फिर हमें दिखाया जाता है सियाओ को जो कि यहाँ पे उस पर अटैक करने ही वाला था, लेकिन वो देखता है कि यूनजी ने उस पर अटैक नहीं किया था। यूनजी उसके तब अपने उस मैजिकल आर्टिफैक्ट को लेकर आगे बढ़ती है, अपने पावर को तो यूज़ कर रही थी और अपने पावर से उसने एक वर्ड को भी बना दिया था, जैसे कि यून यून यू यू ने बनाया होता है एक वर्ड को, वैसे ही वर्ड को बना देती है। यहाँ पे वो सीहो भी एस्टोनिश हो जाता है, वो आसानी से इसको अवॉइड करता है, वो वहाँ पे एक पूरे के पूरे वर्ड को ही बना देता है जो कि असल में भागने का जरिया होता है। और यहाँ पे यूनजी कहती है मुझे माफ़ करना, मैं सिटी ऑफ हेवन में थी और मैं यहाँ पे कुछ नहीं कर सकती। और उसके चेहरे पे साफ हमें गिल्ट नजर आ रहा था, जिसके बाद वो कहती है कि मैं तुम्हें हेवनली डेटी मैजिक आर्टिफैक्ट दे रही हूँ जिसको यूज़ करके तुम वर्ल्ड के थ्रू मूव करके भाग सकते हो और ये वाइट को पियर्स कर सकता है। तो ये सुनकर सिहा पूरी तरह से स्टन हो जाता है क्योंकि यहाँ पे यूनजी उसे भागने को कह रही थी, जिसके बाद वो कहती है कि जल्दी करो यहाँ से चला जा, नहीं तो वो लोग बहुत ही जल्दी यहाँ पे आने वाले और ये तुम्हारा फाइनल चांस है, जिसके बाद अगर तुम नहीं गए तो यहाँ तो तुम्हारे लिए बहुत ही खतरा हो सकता है। तो सीहू पूछता है कि आखिरकार कौन, तो वो कहते हैं कि टू हेवनली डेटीज जो कि डॉ प्रोटेक्टर है वो सब यहाँ पे आ रहे हैं, जल्दी करो यहाँ से चले जाओ। यहाँ पे दिखाया जाता है कि वो सब ऐसे ही खड़े होते हैं जहाँ पे सियाओ की तरफ उसका कोई भी किलिंग इंटेंट नहीं होता है।
अब यहाँ पे यूनजी उससे बोलते कि जल्दी करो, चल जाओ, तुम्हारे पास टाइम नहीं है। तो सीहाओ कहता है कि कौन हूँ मैं, मैं हुआंग हूँ, मैं सेलेस्टियल क्लैन कुछ नहीं बिगाड़ सकता, तुम्हें रिस्क ले, तुम्हें इन सब की चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। जिसके बाद वो अपने हाथों को मूव करता है, वो दोनों एक दूसरे की तरफ आने लगते हैं। ये सुनकर यूनजी भी पूरी तरह से हैरान हो जाती है, क्योंकि उससे लगा था कि सीहाओ उसकी बात मानकर चला जाएगा, लेकिन यहाँ पर सीहाओ तो जा ही नहीं रहा होता है। और हमें दिखाया जाता है यूनजी को जो सिर्फ अपने आंसू को पोंछते हुए कहते हैं कि जल्दी करो यहाँ से निकल जाओ, लेकिन सीहाओ उसे वहाँ से वहाँ से जाता ही नहीं। लेकिन हमें दिखाया जाता है कि यहाँ पे कुछ अलग होने लगता है, क्योंकि यहाँ पे वो लोग प्लान बनाए हुए थे कि यून यूनजी जाएगी सीहाओ के पास, तो तभी उन सब मिलकर उस सेलेस्टियल क्लैंस के बंदे मिलकर हुआंग पे अटैक कर देंगे, मतलब सीहाओ पे अटैक कर देंगे। होता ऐसा ही है। यहाँ पे हमें दिखाया जाता है कि सबको पता चल जाता है कि यूनजी ने यहाँ पे सीहाओ को भागने में मदद की, जिसके कारण दिखाया जाता है कि वहाँ पे सब लोग और भी गुस्सा करने लगते हैं, वो उन सब पे अटैक कर देती है। अब यहाँ पे यूनजी कहती है कि तुम जा क्यों नहीं हो, तो सीहाओ कहता है कि मुझे ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पे दिखाया जाता है कि बारह सेलेस्टियल क्लैंस के डिवाइन फ्लेम रियलम के बंदे सी हुआ सीहाओ की तरफ बढ़ने लगते ताकि वो उसको मार सके, और सभी अपनी फुल पावर के साथ अपनी प्रीसियस टेक्निक को अडॉप्ट करके साथ उस पर अटैक करते हैं। अब यहाँ पे ये देखकर सीहाओ भी पूरी तरह से हैरान हो जाता है, क्योंकि उसे कभी भी यहाँ अंदाजा नहीं तो उसे अंदाजा था कि वो सभी अटैक करे, लेकिन उसने उन सबने यूनजी को अपना मोहरा बनाया हुआ था, जिसके कारण वो उस पर अटैक कर सकता है। अभी सभी लोग मिलकर उस सीहाओ पे अटैक करने लगे हुए थे और फुल पावर के साथ अटैक करे। ट्वेल्व बंदे थे और दिखाया जाता है कि ट्वेल्व डाइटीज उसकी तरफ आने लगते हैं और सभी अपने पिल फर्नेस टेरिफाइंग मैजिकल आर्टिफैक्ट को यूज करके उस पर अटैक करने लगता है। सीहाओ भी अपने वेपन्स को निकाल लेता है और अपने विंग्स को मूव करता है, वहां से निकलने की कोशिश करता है। उसकी लाइटनिंग फास्ट बहुत ज़्यादा होती है। अब यहाँ पे होता क्या है कि डिवाइन फ्लेम रियलम के एक्सपर्ट आपस में टकरा जाते हैं और वहाँ पे दिखाया जाता है कि डिवाइन फ्लेम रियलम के एक्सपर्ट एक्सप्लोर हो जाते हैं, वो मारे जा चुके हैं। तो जिसको देखकर पूरी तरह से जितने भी बंदे होते हैं हैरान हो जाते हैं, क्योंकि यहाँ पे सिया ने शुरुआत में आते ही एक बंदे को मार दिया होता है। दिखाया जाता है कि third divine flame realm expert वहाँ पे आने लगता है और सियाओ के लाइटनिंग स्पीड के कारण पकड़ा जाता है, जिसके बाद सियाओ उसे भी मार देता है। और यहाँ पे सियाओ समझ लो कत्लेआम मचा ही रहा होता है, सियाओ अपने सारे मेथड्स को यूज़ कर रहा होता है और सबको पता था कि सियाओ एक ग्रेट किलिंग वेपन्स की तरह हो सकता है। सब लोग उस पर अटैक करने लगते हैं, लेकिन सियाओ तो यहाँ पे पीछे हटने वाला नहीं होता। वो सब twelve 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 divine level experts पे अटैक करा, सब लोग उसको घेर रहे होते हैं। लेकिन यहाँ पे असल में देखा जाए तो सब लोग सियाओ को ट्रैप कर रहे थे, लेकिन वो लोग ये नहीं जानते कि वो लोग शेर के गुफा में खुद जा रहे हैं। सियाओ भी अपने शेर की तरह उन सब पे अटैक करता है और ग्रेट स्लाउडर यूज़ करता है। उसकी आंख लाइटनिंग जैसी हो चुकी थी।
दिखाया जाता है फाइव ट्रू डेइटीज सिहाओ के सामने आ जाती है और कहती है तुम एविल क्रिएचर, तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई? वो उस पर अटैक करते हैं। अब यहाँ पे उन सबको पहले से ही पता था कि यहाँ पे सिहाओ ने उन सारे ट्रू डेइटीज को थंडर स्टॉर्म से यूज़ किया था, मतलब लाइटनिंग का यूज़ करके मारा होता है। पहले आपको एपिसोड में याद होगा तो वहाँ पे सिहाओ जब लाइटनिंग माइंड मतलब माइंड को डिस्ट्रॉय करने गया होता तो वहाँ ट्रू गॉड लेवल के तीन बंदे होते जिसे कि यहाँ पे सिहाओ ने बड़ी आसानी से लाइटनिंग पावर को यूज़ करके मारा था, जबकि वहाँ पे थंडर स्टॉर्म से क्लाउड मौजूद थी, लेकिन यहाँ पे ये सारी चीज़ें मौजूद नहीं, जिसके कारण उन्हें लग रहा होता है कि सिहाओ उन सबको नहीं मार पाया, लेकिन उन सबको क्या ही पता था। और अब फिर हमें दिखाया जाता है कि ऐसे वो उनको घेर लिए होते हैं और वहाँ पे सब में फाइट होने लगती है। अब सिया भी लाइटनिंग डिवाइन विंग्स को लेकर मूव करने लगता है और वहाँ पे उन सभी पे अटैक करने लगता है। यहाँ पे जो अटैक होता है ये बहुत ज़्यादा पावरफुल होता है, उसमें से एक बहुत ही पावरफुल ब्रश निकलता है और वो सभी पे अटैक करता है। अब दिखाया जाता है कि वो वहाँ पे जितने भी अटैक करता है उससे कुछ ट्रू डेइटीज और प्राइमोर्डियल स्पीड उन सबके इंजर हो जाती है, जिसको जानकर वो उन सबके प्राइमोर्डियल स्पीड पर अटैक करते हैं। और दिखाया जाता है कि सिया एक ही झटके में चार ग्रेट डिवाइन फ्लेम रोलम एक्सपर्ट को मारता है और साथ ही में दो ट्रू डेइटीज जो कि थोड़े से डैमेज हो चुके थे उन सबको मार देता है। और दिखाया जाता है कि उन सबको एक ही झटके में मार दिया जाता है, जिसको जानकर वो सभी हैरान हो जाते हैं। उन सबको समझ नहीं आता कि आखिर ये कैसे हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे सियाहो ने एक ही झटके में उन सबको मार दिया होता है। किसी को भी विश्वास नहीं होता कि ये कैसे हो सकता है। वो कहता है ये बंदा, ये तो बंदा बहुत ही मॉन्स्टर है, जितने भी मूवमेंट होते हैं वो सभी इन सबको देखकर हैरान हो चुके होते हैं सब लोग। यहाँ पे अब दिखाया जाता है कि वहाँ पे तभी एक और बंदा आ चुका होता है जिसकी पावर बहुत ज़्यादा होती है, जिसको देखकर सेलेस्टियल क्लैंस के एक्सपर्ट अपने घुटनों पे आ जाते हैं और कहते हैं ओल्ड एंचेस्टर। और दिखाया जाता है सेलेस्टियल क्लैन का ओल्ड एंचेस्टर वहाँ पे आ चुका था, जहाँ पे वो ओल्ड एंचेस्टर कहता है एक छोटे से एंट की इतनी हिम्मत हुई कि वो मैं क्लैन को इतना ऑफेंड कर सके, आज मैं देखता हूँ कि तुम कहाँ जा सकते हो। और दिखाया जाता है कि वहाँ पे एक supreme being doubt right mountain gate से आता है। ये बंदा बहुत ज़्यादा पावरफुल होता है और ये बहुत बहुत ज़्यादा पावरफुल होता है। हमें दिखाया जाता है कि वो सीहा पे अटैक कर देता है, ताकि अब ये अटैक बहुत ज़्यादा पावरफुल था। सी हुआ सीहा चाहकर भी इस अटैक को अवॉइड नहीं कर सकता, वो समझ लगभग मर ही चुका होता। लेकिन तभी वहाँ पे एक और पीछे से सुप्रीम बीइंग डाउट राइट से आता है और जो उस पर अटैक करते हुए कहता है चींटी कीड़े मकोड़े तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मैं डिस्पस पे हाथ लगाने के लिए, गेट लॉस। जिसके बाद दिखाया जाता है कि उनमें बहुत ही पावरफुल का टकराव होता है और वहाँ पे बहुत ही पावरफुल धमाका होता है। और यहाँ पे जितने भी बंदे वो पूरी तरह से हैरान हो जाते हैं कि आखिर उन्होंने क्या सुन लिया कि एक हेवनली डाइटी को वो एक इंसेक्ट बोल रहे हैं, किसी को विश्वास नहीं हो रहा था कि आखिरकार यहाँ पे कौन आ चुका है।
हुआन को हुआंग को बचाने के लिए, जो कि सीहाओ का मास्टर बना हुआ है। अब यहाँ पे दिखाया जाता है सब लोग सोच में पड़ गए होते कि आखिरकार इस स्मॉल मोनेस्ट्री का बंदा, इसका मालिक कौन हो सकता है। और यहाँ पे जितने भी ये वो सभी हैरान हो जाते हैं। और अब फिर हमें दिखाया जाता है यहाँ पे एक सॉफ्ट वॉइस आती है जो कहती है कि ये मैं क्या जो मैं देख रहा हूँ क्या वो सच है, और उसके शब्दों में साफ हमें नजर आ रहा था कि वो डरा हुआ है। हमें दिखाया जाता है कि रैंडम वॉइस आती है जो कहती है कि ये मैंने क्या देख लिया। यहाँ पे सब लोग इस सीन को देखकर शौक हो चुके थे। और यहाँ पे हमें दिखाया जाता कि एक पावरफुल बंदा उन सबके सामने अपीयर होने वाला है और इसके बारे में आप लोगों को तो अंदाज़ा लगा ही लिया होगा कि आखिर ये बंदा कौन मौजूद होगा। हमें दिखाया जाता है कि सब लोग उसकी तरफ देखने लगते हैं, उसके अंदर से बहुत ही पावरफुल ऑरा निकल रही होती है और इसमें से इतना पावरफुल ऑरा निकल रहा था कि छोटे मोटे कल्टीवेटर्स तो उसके प्रेशर को बर्दाश्त नहीं कर पाते और बाकी जितने भी वो सभी नोट डाउन हो जाते हैं, उसकी प्रेशर इतनी ज़्यादा होती है। और हमें दिखाया जाता है कि वहाँ पे जो सेलेस्टियल क्लैन के बंदे होते हैं उसे देखकर उसका जो ओल्ड एंचेस्टर होता है वो कहता है Qi Daolin, हाँ ये कोई और नहीं Qi Daolin होता है जो कि असल में सीहाओ का मास्टर होता है, जिसने जब वो अपने स्टेट के टेस्ट को पास किया होता है तो Qi Daolin ने उसे किडनैप करके ले आया होता है। और हमें दिखाया जाता है यहाँ पे जितने भी बंदे होते हैं वो सभी तो हैरान हो जाते हैं और सेलेस्टियल क्लैंस के बंदे भी यहाँ पे उस प्रेशर को नहीं सह पा रहे होते और कहते हैं ओल्ड एंचेस्टर। अब यहाँ पे हमें दिखाया जाता है ओल्ड एंचेस्टर को जो कहता है कि आखिर तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो, तुम हमारे रिस्पेक्ट तुम्हारे प्लेस में रिस्पेक्ट नहीं कर रहे हो, यहाँ पे तुम ऐसा क्यों कर रहे हो। अब यहाँ पे जो बहुत ही पावरफुल बंदे आ चुके थे उन सब की और प्रेशर तो सब तब पड़ेगी ही। और फिर हमें दिखाया जाता है वहाँ पे ओल्ड एंचेस्टर को जो कहता है डाओ मास्टर की आखिर तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो, हमारे बीच में कोई भी ग्रूज नहीं है, आखिर तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो। और अब फिर हमें Qi Daolin को दिखाया जाता है जहाँ पे वो आते हुए कहते हैं कि क्या हम दोनों में कोई भी ग्रूज नहीं है, यहाँ पे तुम अपने माउंटेन गोट को लेकर आए हुए हो, मैं डिस्पर्स को बुलिंग कर रहे हो और यहाँ पे तुमसे मरना चाहते हो, क्या तुम यहाँ पे राख बनना चाहते हो। अब यहाँ पे Qi Daolin भले ही नॉर्मल वॉइस में बोल रहा था लेकिन उसकी जो पावर थी वो बहुत ज़्यादा थी, सब लोग के कान के पर्दे तक फट रहे होते हैं। अब यहाँ पे मैं एक शॉर्ट्स बना दूंगा जिसमें मैं Qi Daolin के पावर के बारे में एक्सप्लेन कर दूंगा कि उनकी पावर लेवल क्या है, कितने फाइनल लेवल तक वो रीच करेंगे और आखिरकार उनमें ऐसी क्या खास बात है, उसमें शॉर्ट अपलोड करूंगा आज या नहीं तो कल अपलोड हो जाएंगे या फिर शाम में कभी मैं कल के कोशिश करूंगा इसको अपलोड कर देने की। और फिर हमें दिखाया जाता है सेलेस्टियल क्लैंस के जितने भी बंदे होते हैं वो सभी यहाँ पे फियर हो चुके होते हैं क्योंकि यहाँ पे ओल्ड एंचेस्टर थोड़े से वाउंडेड होते हुए, क्योंकि यहाँ पे इसकी डाली ने आते हुए उस पर अटैक किया होता है और यहाँ पे दोनों फिगर्स एक दूसरे के आपस में होंगे। अब आपने ट्वेल्व में तो देख ही लिया होगा कि Qi Daolin और सेलेस्टियल क्लैन के एंचेस्टर एक दूसरे से फाइट कर रहे होते हैं। यहाँ पे यही मूव इस चैप्टर्स में आने वाला है। अब हमें दिखाया जाता है कि वो दोनों एक दूसरे की तरफ देखने लगते हैं और ये दोनों एक दूसरे की तरफ घूर कर देख रहे होते हैं, जैसा कि ये दोनों एक दूसरे को मार देंगे। और अब फिर हमें दिखाया जाता है हेवनली डाइटी मोलू को, जो कहता है कि तुम तो सिर्फ एक लूज कल्टीवेटर हो, तुम्हें कितना तुम्हें तो बहुत सारे पीपल जानते हैं, आखिरकार तुम डाउ मास्टर की डिस्पल कैसे बना लिया। वो उसकी तरफ देखने लगता है तो की डाउन कहता है कि यहाँ पे मैंने इसे रिसेंटली बनाया है, क्या ये एक्सेप्टेबल नहीं है, मैंने तुम्हें एक्सप्लेनेशन क्यों ही दूँ, अगर तुमने यहाँ पे एक्ट नहीं अच्छा से किया तो मुझे रूथलेस होने के लिए मत ब्लेम करना। जिसको सुनकर मोलू कहता है कि दाओ मास्टर की ये मत भूलो कि तुम पहले ही हमारे सेलेस्टियल क्लास में पढ़ चुके हो, मतलब तुम सेलेस्टियल क्लैन के डिस्पर रह चुके हो। अब हमने जैसा कि किन डलियों के बारे में जाना कि उसने कई सारे क्लैन को ज्वाइन किया था, वहाँ से उनके सारी टेक्निक्स को चोरी करके अपने लिए सीखा होता है, तो इसलिए वो सेलेस्टियल क्लैन से भी चोरी किया होता है। वहाँ पर भी वो अपने लिए वहाँ पे स्टूडेंट बन चुका था, लेकिन उनके अलग मोटिव थे क्योंकि उनका उनसे बदला लेना था, इसी कारण उन सारे क्लैंस में ज्वाइन किए होते। कि डार्लिंग जितना बुरा दिखाते उतना बुरा है नहीं, इसकी हिस्ट्री जानकर भी आप लोग हैरान हो जाओगे। और अब फिर हमें दिखाया जाता है कि डार्लिंग को, जो क्या था चुप रहो, मैं तो बस तुम्हारे मास्टर की पीठ पीछे चुरा रहा था, तुम इसको लूज कर रहे हो या फिर नहीं, इससे क्या मतलब रहने वाला है। अब यहाँ पे जितने भी पीपल स्पीचलेस हो जाते हैं, किसी को समझ नहीं आ रहा था क्योंकि ये डाउ मास्टर बहुत ही स्ट्रेंज था, लेकिन यहाँ से बहुत ही कमी को पता था कि की डार्लिंग ने इन सारे मेथड्स को क्यों स्टोल किया था, क्योंकि यहाँ पे उस सेक्ट से बहुत ज़्यादा नफरत करता था, इसलिए उनसे उसके स्टील मेथड्स को चुराया होता है। अब की डार्लिंग ने कई सारे एंशिएंट इनहेरिटेंस के लिए चुना होता है, उसकी प्लेस पे अटैक करके उनके साथ जितने भी सेलेस्टियल्स के जितने भी होते हैं पावरफुल टेक्निक उन सबको चुराया होता है। और यहाँ पे सब जानते हैं कि इसने अपने हेट्रेड के लिए ही किया होता है, उसकी अपने गुस्से के कारण, क्योंकि उन्होंने उसके साथ बहुत ही गलत किया होता है। और अब फिर हमें दिखाया जाता है कि यहाँ पे कीडाउन सबके सामने खड़ा होता है और यहाँ पे वो दोनों एक दूसरे के सामने होता है। मोलू भी यहाँ पे खड़ा था, वो भी जानता था कि ने उसको कब का सरपास कर चुका है। मोलू मोलू उससे कहता है की तुम यहाँ पे क्या करने वाले हो, वो उसके सामने ही खड़ा था और दोनों अभी शांत होते हैं। जिसके बाद हमें दिखाता है सेलेस्टियल क्लैंस का एक ड्यूटी होता है जो कहता है ओल्ड एंचेस्टर, हमारे हाफ में से सिक्स हीरोज यहाँ पे मारे जा चुके हैं, टू ड्यूटीज भी मारे जा चुके हैं, यू यू को भी यहाँ पे बहुत ही बुरी हालत कर दी चुकी है और उसके हाथ हेवेंस मेंडेड स्टोन भी आ चुका है, मतलब कि सी हाउ ने उसके मेंडेड स्टोन को भी ले लिया होता है उसको जख्मी करने के बाद। और यहाँ पे वो सारी चीज़ें अपने ओल्ड एंचेस्टर को बताया था, तो ये सुनकर मोलू बहुत ज़्यादा फ्यूरियस हो जाता है। अब यहाँ पे ओल्ड एंचेस्टर मोलू ही होता है। अब ये जानकर वो बहुत ज़्यादा गुस्सा करने लगता है कि क्या आखिर ये क्या हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे उसके लिए सबसे ज़्यादा प्राइसलेस हेवन मेंडेड स्टोन था जो कि फॉर अनफॉरगिवेबल था, क्योंकि वो स्टोन उनके लिए बहुत ही जरूरी थी। यूनियन को बड़े यहाँ पे हाथ काट दिया या फिर कुछ उनसे उतना फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन यहाँ पे हेवन मेंडेड स्टोन बहुत ज़्यादा थी क्योंकि ये उनके सेलेस्टियल क्लैंस के बहुत सारे एक्सपर्ट मिलकर प्रोटेक्ट करते थे, ये उनके पावर क्लैन वो उनकी क्लैन की ग्लोरी को वापस ला सकती है। जिसके बाद वो सी हुआ की तब अपनी किलर रे एनर्जी निकालने लगती है, जो कि अपने पावरफुल एनर्जी से उसको यहाँ पे सप्रेस करने की कोशिश कर रहे होते हैं। यहाँ पे मोलू डाओ की मास्टर से कहता है कि मुझे अपने उस मुझे अपने उस क्लैन वंडर स्टोन को दे दो और यहाँ पे उसको दे दो, अपने बंदे डिस्पर्स को दे दो। तो ये सुनकर केडीलो कहता है कि तुम्हारे पास कौन सी क्वालिफिकेशन है, तुम्हें क्या लगता है कि मेरे रहते तुम मेरे डिस्पर्स को मार पाओगे। दिखाया जाता है कि दोनों में प्रेशर और बढ़ने लगता है। यहाँ पे केडिलो भी अपने प्रेशर से उसके प्रेशर को नलीफाई कर रहा था ताकि यहाँ पे सीहाओ को कोई भी इंजर्ड ना हो। अब यहाँ पे मोलू भी शौक हो गया होता है उसकी पावर को देखकर, क्योंकि उसकी पावर भी पहले के मुकाबले बढ़ चुकी होती है। अब यहाँ पे डॉ साउंड पावर भी उसके और बढ़ने लगी होती है और यहाँ पे दोनों एक दूसरे की तरफ देख रहे होते हैं। अब दिखाया जाता है कि यहाँ पे केडिलो भी की क्वान की डुआम भी अपने पावर को यूज़ करता है, क्योंकि असल में बोन टेक्स्ट होती है और ये बहुत ही पावरफुल होती है, जिसको देखकर वो शौक हो जाता है और कहता है कि यहाँ पे वो प्रिपेयर था, लेकिन फिर भी वो अपने आप को प्रोटेक्ट नहीं पाया कर पाया, क्योंकि की डॉलुओ की पावर बहुत ज़्यादा होती है, जिसको देखकर वो भी हैरान हो जाता है। और हमें दिखाया जाता है कि वहाँ पे यूथ उसके सामने ही खड़ा था और वो कहता है कि जल्दी करो, यहाँ पे तुम ये सब कर दो। अब यहाँ पे दोनों एंचेस्टर में फाइट होने की बारी थी, जो कि हम लोग नेक्स्ट एपिसोड में जानेंगे और नेक्स्ट एपिसोड में जानेंगे कि क्या सिया वहाँ से बचकर निकल पाता है या फिर नहीं, क्या यहाँ पे अकेले की डालू यहाँ पे पूरे के पूरे सेलेस्टियल क्लान से लड़ पाते या फिर नहीं, क्योंकि यहाँ पे अगर किंग डालू मोलुओ से फाइट करने जाते तो यहाँ पे बाकी जितने भी बाकी जितने भी बंदे हैं वो यहाँ पे सी हाउ पे तो अटैक करने के लिए जरूर ही आएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और देखते क्या सी हाउ खुद को डिफेंड कर पाता है या फिर नहीं। तब तक के लिए बाय। और यहाँ पे आप लोग सपोर्ट जरूर दिखाना और व्यूज ज़्यादा आए तभी मैं इतनी लंबी वीडियोज़ बना पाऊंगा, नहीं तो मैं सिर्फ बीस वीडियो बीस मिनट की वीडियोज़ तक नहीं जा पाऊंगा। तो इसलिए आप लोग सपोर्ट दिखाना और ज़्यादा वीडियोज़ तभी आ पाएंगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।